eye injections पर्दे की या retina की बहुत सारी बीमारियों के लिए बहुत इफ़ेक्टिव और अच्छा ट्रीटमेंट है। आई injections लगवाने वाले सभी पेशेंट्स के माइंड में क्वेश्चन रहता है कि eye injection से रोशनी एक तो कब बढ़ना शुरू होगी, कब तक उन्हें फ़र्क नज़र आएगा, और दूसरा कितनी रोशनी उनकी बढ़ सकती है, क्या उनकी एक्सपेक्टेशन होनी चाहिए। तो आज हम यही समझेंगे कि eye injection के बाद रोशनी कब बढ़ना शुरू होती है और कितनी रोशनी आने का चांस रहता है। नमस्ते, मैं हूं Dr Sumeet Agrawal और आप देख रहे हैं EyeHealthForYou, जहां आपको मिलती है एकदम सिंपल लैंग्वेज में आंखों से जुड़ी सारी जानकारी। आई injections बेसिकली आंख के अंदर दवाई का एक स्पेशल फॉर्मुलेशन हम देते हैं और ये इंजेक्शन स्पेसिफिकली हम आंख के अंदर जो सफ़ेद हिस्सा है वहाँ पे एक बहुत ही फाइन नीडल से, बाल से भी पतली सुई होती है, उसके थ्रू देते हैं और ये आंख के अंदर जाके डायरेक्ट इफेक्ट दिखाते हैं retina पे। retina की बहुत सारी बीमारियां जैसे कि diabetic macular oedema, retinal vein occlusion की वजह से macular oedema, C N V M, choroidal neovascular membrane, age related macular degeneration, इन सभी बीमारियों में पर्दे में जो स्वेलिंग आती है या ब्लीडिंग होती है उसके लिए आई injections बहुत इफेक्टिव ट्रीटमेंट है। आई injections लगवाने के बाद रोशनी कब बढ़ना शुरू होती है? सो यूजुअली eye injection जब हम देते हैं तो फर्स्ट टू वीक्स में वो अपना पेनिट्रेशन दिखाते हैं retina तक। फर्स्ट सेवन टू टेन डेज़ में वो पहुंचता है वो मॉलिक्यूल retina की सरफेस तक अंदर जाके, और वहाँ पे जाके जो भी उसका रिसेप्टर्स है वहाँ पे अटैच होना शुरू होता है। इससे जल्दी भी बहुत बार इसका इफ़ेक्ट आना शुरू हो जाता है, बट एक एवरेज टाइम माने हम तो फाइव टू सेवन डेज़ में इसका इफ़ेक्ट आना शुरू हो जाता है और नेक्स्ट अराउंड ट्वेंटी डेज़ तक, यानी कि कुल मिला के अराउंड वन मंथ तक आँख के अंदर ये स्टे करता है। एक महीने तक ये आँख के अंदर अपना इफ़ेक्ट दिखाता है, फिर धीरे धीरे ये आँख के नेचुरल प्रोसेसेस से क्लियर आउट होने लगता है, वॉश आउट होने लगता है और एक से डेढ़ महीने में इसका कॉन्सेंट्रेशन आँख के अंदर ख़त्म हो जाता है। सो, इसमें अगर और एक एवरेज टाइम की बात करें कि नज़र में चेंज कब तक हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, सो यूजुअली नज़र में चेंज टेंथ डे से फोर्टीन डे में आना शुरू हो जाता है। इससे पहले भी चेंज आने शुरू हो जाते हैं, बट हम एक एवरेज टाइम की बात कर रहे हैं कि इंजेक्शन आज लगाया है तो ऐसा नहीं होगा कि कल से रोशनी बढ़ना शुरू हो जाएगी। टेन डे टू फोर्टीन डे के बाद नज़र में चेंज आना शुरू होता है ऑन एन एवरेज।
और फिर चेंज जो आता है वो डिपेंड भी करता है कि पर्दे की कंडीशन कैसी है, क्योंकि eye injection से बस जो एक्टिव बीमारी है वो इनएक्टिव हो जाती है। पहले से retina में क्या डैमेज रहा है इंजेक्शन लगाने के पहले, आँख के पर्दे में, retina में यानी आँख की नस में, ऑप्टिक नर्व में यानी कितना डैमेज हो चुका था, कितना उसके अंदर डैमेज परमानेंट वाला था, कितना डैमेज ऐसा था जो रिवर्सिबल था, उन सब फैक्टर्स पे डिपेंड करता है कि रोशनी किस लेवल तक बढ़ेगी। आई इंजेक्शन्स लगाते टाइम मैं सभी पेशेंट्स को एक चीज़ हमेशा बोलता हूँ कि आपकी जितनी रोशनी है उसे सेव करना, उसे उस लेवल तक मेंटेन रखना, इस बात की तो हम आपको आश्वासन दे सकते हैं, गारंटी दे सकते हैं, बट वो बढ़ेगी कितनी या बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी, किस लेवल तक बढ़ेगी, ये हमें प्रोसीजर करके ही पता चलेगा। पहले से ये प्रिडिक्ट करना कि इंजेक्शन हमने लगाया है तो रोशनी कितनी आएगी, हम छोटे अक्षर पढ़ पाएंगे कि नहीं, सिक्स सिक्स विजन आएगा कि सिक्स ट्वेल्व विजन आएगा कि सिक्स सिक्सटी विजन आएगा, ये प्रिडिक्ट करना लगभग इम्पॉसिबल है। ये चीज़ अगर कोई बता भी रहा है तो जस्ट गेस वर्क है वो, उसकी कोई श्योरिटी नहीं है। सो, रोशनी स्टेबल रहना तो बिल्कुल हो जाता है, रोशनी जो उतनी है उतनी तो बच ही जाती है, वो बढ़ेगी कितनी वो बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो मैंने बताया कि पहले से retina में डैमेज कितना था, पहले से ऑप्टिक नर्व में डैमेज कितना था, किस स्टेज पे थी बीमारी, उस पर डिपेंड करता है। सो आई इंजेक्शंस जितना जल्दी हम लगा सकें, जितना जल्दी उसको आँख के अंदर वो जाएगा, उतना जल्दी retina का डैमेज, ऑनगोइंग डैमेज रुकेगा, एक्टिविटी रुकेगी बीमारी की, सो एग्जिस्टिंग रोशनी बचेगी और जो डैमेज हुआ था वो जितना जल्दी ट्रीट होता है उतना ज़्यादा रिवर्सिबल होता है। जितना समय बीतता जाता है retina के अंदर डैमेज बढ़ता जाता है। retina के सेल्स बहुत ही स्पेशलाइज्ड न्यूरॉन्स होते हैं। ये न्यूरॉन्स हमारे पास बस एक ही बार बनते हैं जब हम आ, अपनी माँ के पेट में होते हैं। उसके बाद ये न्यूरॉन्स नहीं बन सकते हैं दोबारा। बॉडी के पास लिमिटेड ही न्यूरॉन्स हैं और इन्हें बॉडी के को बनाने का भी अभी तक कोई भी तरीका ना नेचुरली है हमारे पास, ना कोई रिसर्च में, साइंस में ऐसा पॉसिबल हो पाया है। सो, एक बार वो सेल्स डैमेज हो गए हैं, सो वो फॉर लाइफ डैमेज हो जाते हैं, वो वापस नहीं आते हैं। सो, इसलिए विदाउट डिले eye injections अगर रिक्वायर्ड है तो हमें लेने चाहिए। और इसके अलावा और भी दूसरे फैक्टर्स रहते हैं, जैसे कि अगर जिस कारण से बीमारी है, यदि डायबिटीज़ के कारण पर्दे में सूजन है, ब्लड प्रेशर के कारण पर्दे में सूजन है, सो वो चीज़ें सब कंट्रोल में रहनी चाहिए। वो चीज़ें अगर प्रॉपर कंट्रोल नहीं है तो ना सिर्फ हमारा एग्जिस्टिंग जो इंजेक्शन हमने लगाया है उसका RESULT ख़राब आएगा, आगे और मल्टीपल इंजेक्शन्स की भी नीड बढ़ती जाती है। सो बेसिक कॉज को ट्रीट करना सबसे इम्पॉर्टेंट है। आई इंजेक्शन्स एक तरह से आप मान के चलें कि सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट है।
जैसे कि बुखार अगर हमें आ रहा है तो क्रोसिन की गोली जो हम लेते हैं वो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट है, वो सिर्फ बुखार को कम करने के लिए है। बट बुखार क्यों आ रहा है उसे पता करके उसे ट्रीट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसी तरह आई इंजेक्शन्स में सिर्फ इंजेक्शन पे इंजेक्शन लगाना प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं है, उसका बेसिक कॉज डिटेक्ट करना, उसे पहचानना, उसे ट्रीट करना, वो आ, किसी भी eye doctor की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। वो एक बार पेशेंट को ना सिर्फ उसकी आँख को बल्कि पूरी बॉडी में देखें कि क्या कारण हो सकते हैं उसके, ऐसा कि जिस पे इंजेक्शन का इफ़ेक्ट अच्छे से अच्छा आए। इसके अलावा एक और इसमें फैक्टर रहता है कि इंजेक्शन कितने लगेंगे, वो एक अपने आप में काफ़ी एक बड़ा टॉपिक है, मेरे और भी वीडियोस हैं उस पर। बट ऑन एन एवरेज अगर हम मान के चलें तो अगर डिजीज़ वाइज रहता है, अगर वेट ए एम डी है, सी एन वी एम है, तो यूजुअली हम उसमें एक एक महीने के गैप पे तीन इंजेक्शन लगाते हैं, फिर उसके बाद फॉलो करते हैं, जब भी रिक्वायर्ड होता है तीन महीने छः महीने में चेकअप करते रहते हैं, जब भी बीमारी वापस एक्टिव होती है तो एक इंजेक्शन हम देते हैं। और इसके डायबिटीज़ अगर है तो डायबिटीज़ में हम शुरू में एक इंजेक्शन देते हैं, फिर रिस्पॉन्स के अकॉर्डिंगली और भी इंजेक्शन लग सकते हैं। इसी तरह वेन ऑक्लूजन में अगर सूजन है पर्दे में तो उसमें भी हम एक इंजेक्शन देते हैं और रिस्पॉन्स के हिसाब से आगे और इंजेक्शन लग सकते हैं। इसके अलावा लेज़र का भी इसमें रोल रहता है, retina का ग्रीन लेज़र होता है, उससे भी हम हेल्प लेते हैं, उससे हम इंजेक्शन की रिक्वायरमेंट को कम कर सकते हैं, इंजेक्शन के इफ़ेक्ट को और बढ़ा सकते हैं। सो, कुल मिला के <clears throat> आई इंजेक्शन्स का इफ़ेक्ट आना टेन टू फिफ्टीन डेज़ बाद शुरू होता है और नज़र जो बढ़नी है इसी के बाद आपको फील होगा। कितने लेवल तक नज़र जाएगी वो डिपेंड करता है कि आपने ट्रीटमेंट कितना अर्ली स्टार्ट करवाया है, कितना उसको प्रॉपरली लिया है और कितना उसके बेसिक अंडरलाइंग कॉज को एड्रेस करा है। So without delay eye injection होना चाहिए और बेसिक कॉज को भी साथ में ट्रीट करना चाहिए। सो, ये था हमारा आज का टॉपिक। उम्मीद करता हूँ इससे आपको फ़ायदा हुआ होगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालें अपने आंखों से रिलेटेड सारे सवाल ताकि मैं दे सकूँ उनके जवाब। अच्छा देखिए, अच्छे से देखिए। धन्यवाद और नमस्ते।